best 200 cc की bikes in India in 2024। नमस्ते दोस्तों and welcome to our channel. कैसे हो आप लोग? आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ best 200 cc की bikes in India in 2024। अगर आप लोगों को इससे कम सीसी की बाइक चाहिए, यानी कि 150 सीसी, 160 सीसी, 125 सीसी, तो आप लोग इसके पहले वाला वीडियो देख सकते हो। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेट नहीं करते एंड स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो नंबर छः पर है होंडा हॉर्नेट 2.0 या फिर होंडा CB 200X। ये एक कम्यूटर बाइक है और ये बाइक उनके लिए बेस्ट चॉइस है जिनको ज़्यादा करके सिटी के अंदर चलानी है और जिनको एक बाइक से अच्छा माइलेज चाहिए, बट उसके साथ साथ एक अच्छा एंड पावरफुल इंजन भी चाहिए और सारे लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स भी चाहिए, तो ये बाइक आप लोगों के लिए अच्छा चॉइस है। प्लस इसकी बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छी होने के वजह से ये बाइक सालों तक आराम से चल सकती है और ये बाइक दिखने में भी बहुत ही अच्छी लगती है। होंडा हॉर्नेट 2.0 में आप लोगों को 184.4 सीसी का एयर कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 17.03 bhp का एंड 16.1 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये बाइक के अंदर छह गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 44 से लेकर 46 kmpl के बीच में। इसका इंजन स्मूथ है एंड लॉन्ग लास्टिंग भी है और बाइक चलाने में आप लोगों को मज़ा भी आएगा। प्लस ये बाइक की सीट हाइट लो होने की वजह से ये बाइक सभी लोगों के लिए कंफर्टेबल भी बन जाती है। यस, ये बाइक के अंदर आप लोगों को एग्जैक्ट 200 सीसी का इंजन नहीं मिलेगा, बट ऑलमोस्ट 200 सीसी काउंट होता है, इसीलिए जो है वो ये बाइक को मैंने इस वीडियो के अंदर ऐड किया है। ये बाइक का वेट है 142 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आप लोगों को ये बाइक के अंदर सिंगल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। हॉर्नेट का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर, मीन्स की थाने महाराष्ट्र में one lakh and sixty six thousand से लेकर one lakh and sixty eight thousand के बीच में। और अगर आप लोग CB two hundred X के लिए जाओगे तो उसके लिए आप लोगों को थोड़ा सा एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा, like one lakh and seventy five thousand से लेकर वन लाख एंड एटी थाउजेंड के बीच में। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर पाँच पर है हीरो एक्सपल्स 200 4V। ये एक एडीवी बाइक है और ये बाइक उनके लिए बेस्ट चॉइस है जिनको एडवेंचर टूरिंग करनी है और जिनको ज़्यादा करके ख़राब रास्तों पर चलाना है, उनके लिए ये बाइक सबसे बेस्ट चॉइस हो सकती है। बट आप लोग इसका स्क्रैम्बलर वर्जन भी ले सकते हो जिसका नाम है एक्सपल्स 200 T 4V, जो कि थोड़े से बजटेड प्राइस रेंज के अंदर आ जाता है। बट दोनों भी बाइक्स में आप लोगों को सेम इंजन मिल जाएगा और सेम फीचर्स भी मिल जाएंगे।
एक्सपल्स का latest on road price range है मेरे यहाँ पर one lakh and seventy seven thousand से लेकर one lakh and eighty eight thousand के बीच में। एक्सपल्स के लेटेस्ट मॉडल में आप लोगों को थोड़ा अच्छा एंड बेटर इंजन मिल जाएगा जो थोड़ा सा अच्छा पावर जनरेट करता है, लाइक 199.6 सीसी का ऑयल कूल इंजन जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 18.8 bhp का एंड 17.35 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर पांच गियर से और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 40 से लेकर 42 kmpl के बीच में, विच इज़ रियली गुड. अगर आप लोगों को सिटी ट्रैफिक में भी चलाना है तो आप लोगों को अच्छा माइलेज मिल जाएगा। ये बाइक का वेट है 158 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आप लोगों को ये बाइक के अंदर सिंगल चैनल एबीएस का ऑप्शन मिल जाएगा। ये इंजन की रिफाइनमेंट अच्छी है और पावर डिलीवरी भी ओके है। एक्सपल्स का वेट है 159 केजीज का और इसकी सीट हाइट ऊपर होने के वजह से मे भी हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। और अगर आप लोगों को एक स्पोर्टी लुक वाली बाइक चाहिए तो आप लोग एक्सट्रीम 200S के लिए भी जा सकते हो, जिसका latest on road price range है मेरे यहाँ पर वन लाख एंड सेवेंटी थाउजेंड से लेकर one lakh and seventy two thousand के बीच में। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर चार पर है हीरो XMR। ये एक फुल्ली फेड स्पोर्ट्स बाइक है और हीरो की ओर से फ्रेश लॉन्च हुई है इंडियन मार्केट के अंदर। वैसे ये ओल्डर मॉडल करिश्मा का न्यू अपडेटेड रीडिजाइन करके लॉन्च किया गया मॉडल है और वैसे भी करिश्मा ZMR के बहुत सारे फैन थे पहले, जिसके वजह से आज बहुत सारे लोग इसको पसंद भी कर रहे हैं। बट क्या है ना कि इसका प्राइस रेंज थोड़ा सा ज़्यादा होने के वजह से मे भी हो सकता है कि कुछ लोगों के लिए ये bike out of the package deal भी हो सकती है। लाइक करिश्मा XMR का latest on road price range है मेरे यहाँ पर टू लाख एंड टेन थाउजेंड से लेकर टू लाख एंड सेवनटीन थाउजेंड के बीच में। ये बाइक स्पोर्ट्स बाइक होने के बावजूद भी इसकी सिटिंग पोजीशन कंफर्टेबल है और हर एक बंदा इसके ऊपर बैठ के आराम से इसको चला भी सकता है और स्पोर्ट्स बाइक राइडिंग का मजा भी ले सकता है। XMR में आप लोगों को ऑल न्यू 210 सीसी का लिक्विड कूल इंजन मिल जाएगा जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 25.15 bhp का एंड 20.4 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर छह गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 34 से लेकर 38 kmpl के बीच में। ये बाइक का वेट है 163 kg का और आपकी सेफ्टी के लिए आप लोगों को ये बाइक के अंदर ड्यूअल चैनल ABS का ऑप्शन मिल जाएगा। ये बाइक के अंदर आप लोगों को सारे लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स तो मिल जाएंगे, बट क्या है ना कि इंजन की परफॉर्मेंस थोड़ी सी कम है और प्राइस रेंज भी ऑलमोस्ट उतना है जितने में आप लोगों को प्रीमियम 200 सीसी की बाइक भी मिलती है, जिसकी वजह से ये बाइक की सेल्स अभी के लिए थोड़ी सी डाउन है। बट अगर आप लोगों को मार्केट में जितनी बाइक्स है उनके मुकाबले कुछ अच्छा और यूनिक चाहिए तो आप लोग ये बाइक के लिए जा सकते हो। और उतना ही नहीं, अगर आप लोगों को एक ऐसी बाइक चाहिए जिसको लेने के बाद मेंटेन करना भी सस्ता होना चाहिए तो ये बाइक आप लोगों के लिए अच्छा चॉइस हो सकती है। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर तीन पर है TVS Apache RTR 200 4V।
ये एक कम्यूटर बाइक है और ये बाइक उनके लिए बेस्ट चॉइस है जिनको एक अच्छा इंजन चाहिए, जिनको एक अच्छी बिल्ड क्वालिटी वाली बाइक चाहिए और जिनको सारे लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स वाली बाइक चाहिए। सो ये बाइक आप लोगों के लिए सबसे बेस्ट चॉइस है। अपाची 204 में आप लोगों को 197.75 सीसी का ऑयल कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 20.54 bhp का एंड 17.25 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर पांच गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 38 से लेकर 40 kmpl के बीच में। इसका इंजन स्मूथ है और इंजन की रिफाइनमेंट भी अच्छी है और इंजन की परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छी है। अपाची का latest on road price range है मेरे यहाँ पर one lakh and seventy two thousand से लेकर one lakh and seventy five thousand के बीच में। ये बाइक में अभी से आप लोगों को ओनली एक ही मॉडल मिलेगा जिसके अंदर आप लोगों को सारे मॉडर्न फीचर्स मिल जाएंगे, like riding modes, Bluetooth connectivity, turn by turn navigation जैसे अच्छे फीचर्स के साथ साथ ड्यूअल चैनल एबीएस जैसा अच्छा फीचर्स भी। अपाची का वेट है 152 के जिसका और ये बाइक कंफर्टेबल है राइडर एंड पिलियन दोनों के लिए भी। तो चलिए अभी बात करते हैं नेक्स्ट बाइक के बारे में। तो नंबर दो पर है बजाज पल्सर एन एस 200 या फिर बजाज पल्सर आर एस 200। ये एक नेकेड स्पोर्ट्स बाइक है और ये बाइक मैं उनको रिकमेंड करूंगा जिनको एक पावरफुल एंड एग्रेसिव बाइक चाहिए, जिसके इंजन की परफॉर्मेंस सबसे बेस्ट हो इन द क्लास और साथ में जो बाइक को लेने के बाद मेंटेन करना भी सस्ता होना चाहिए और जो बाइक और जो बाइक के अंदर आप लोगों को सारे लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स भी मिल जाए, तो ये बाइक आप लोगों के लिए सबसे बेस्ट चॉइस है। वैसे आप लोग आर एस 200 के लिए जा सकते हो अगर आप लोगों को एक फुल्ली फेड बाइक चाहिए तो, बट मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा एन एस 200, क्योंकि एन एस 200 बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस रेंज में आ जाती है और इसके अंदर आप लोगों को सेम इंजन भी मिल जाता है। लाइक एन एस 200 का लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर one lakh and seventy one thousand से लेकर one lakh and eighty five thousand के बीच में। ये बाइक अब न्यू लुक में और भी ज़्यादा अच्छी लगती है और इसकी बिल्ड क्वालिटी भी थोड़ी सी इंप्रूव हुई है। एन एस 200 में आप लोगों को 199.5 सीसी का लिक्विड कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 24.5 bhp का एंड 18.74 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। ये बाइक के अंदर 6 गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 33 से लेकर 36 kmpl के बीच में। इसके इंजन की रिफाइनमेंट थोड़ी सी और बड़ी है और ये बाइक के गियर्स भी स्मूथली शिफ्ट होते हैं। ये बाइक का वेट है 168 के जिसका और आपकी सेफ्टी के लिए आप लोगों को ये बाइक के अंदर ड्यूअल चैनल एबीएस का ऑप्शन भी मिल जाएगा। वैसे अगर आप लोग आर एस 200 के लिए जाओगे तो उसका लेटेस्ट ऑन रोड प्राइस रेंज है मेरे यहाँ पर टू लाख एंड टेन थाउजेंड से लेकर टू लाख एंड फिफ्टीन थाउजेंड के बीच में। तो चलिए अभी फाइनली बात करते हैं नंबर एक के बाइक के बारे में। तो नंबर एक पर है के टी एम ड्यूक 200 या फिर आर सी 200। ये एक नेकेड स्पोर्ट्स बाइक है और ये बाइक उनके लिए अच्छा चॉइस है जिनको एक बाइक से प्योर फन चाहिए और जिनको एक प्रीमियम स्पोर्ट्स बाइक या फिर प्रीमियम नेकेड स्पोर्ट्स बाइक चाहिए उनके लिए ये बाइक सबसे बेस्ट चॉइस है। वैसे बहुत सारे लोगों ने इसको नाम दिया है एक पॉकेट रॉकेट, क्योंकि ये बाइक की एक्सेलरेशन स्पीड बहुत ही ज़्यादा तेज़ है, जिसकी वजह से जब कोई भी बंदा ये बाइक को चलाता है तो उसको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आता है। और ख़ास करके ये बाइक यंगस्टर्स या फिर कॉलेज स्टूडेंट्स को पसंद आती है। बट क्या है ना कि ये बाइक की प्राइस रेंज थोड़ी सी ज़्यादा है, जिसके वजह से कुछ लोग इसको जो है वो अवॉइड ही करते हैं। बट डेफिनेटली अगर आप लोगों का बजट इतना है तो मैं बाकी सब बाइक्स के मुकाबले ये बाइक आप लोगों को रिकमेंड करूंगा। और मेरी ओर से ये KTM की वैल्यू फॉर मनी बाइक्स भी है। ड्यूक 200 में आप लोगों को 199.5 सीसी का लिक्विड कूल इंजन मिल जाएगा, जो कि पावर प्रोड्यूस करता है 24.67 bhp का एंड 19.3 न्यूटन मीटर टॉर्क जनरेट करता है। बाइक के अंदर 6 गियर्स है और ये इंजन माइलेज डिलीवर करता है 34 से लेकर 36 kmpl के बीच में। इसके इंजन स्मूथ है और इंजन की पावर डिलीवरी सबसे क्विक है इन दिस वीडियो और 200 सीसी की सेगमेंट के अंदर। ये बाइक की सिटिंग पोजीशन अच्छी है, बट इसकी सीट हाइट थोड़ी सी ऊपर होने की वजह से मे बी शॉर्टर राइडर के लिए थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है। और ड्यूक 200 का न्यू मॉडल दिखने में और भी ज़्यादा कूल एंड अच्छा लगता है। ड्यूक 200 का latest on road price range है मेरे यहाँ पर two lakhs and thirty thousand से लेकर two lakhs and thirty five thousand के बीच में। और अगर आप लोग आर सी 200 के लिए जाने वाले हो तो आर सी 200 का latest on road price range है मेरे यहाँ पर two lakhs and fifty thousand से लेकर two lakhs and fifty eight thousand के बीच में। ड्यूक 200 का वेट है 159 केजीज का और आपकी सेफ्टी के लिए आप लोगों को ये बाइक के अंदर ड्यूअल चैनल ABS के साथ साथ स्विचेबल ABS का ऑप्शन भी मिल जाएगा। ये बाइक एक प्रीमियम बाइक है KTM की ओर से और इसके अंदर आप लोगों को बहुत सारे लेटेस्ट मॉडर्न फीचर्स भी मिल जाएंगे। और KTM ने खास करके एक राइडर को ध्यान में रखकर ये बाइक के अंदर छोटे से छोटे चेंजेस भी किए हैं, जिसके वजह से आप लोगों को ये बाइक चलाने में और भी ज़्यादा मजा आएगा। बट सब चीज़ों के साथ साथ एक छोटी सी प्रॉब्लम ये बाइक के अंदर ये है कि ये बाइक को लेने के बाद मेंटेन करना थोड़ा सा कॉस्टली जा सकता है कंपेयरिंग अदर 200 सीसी की bikes. So guys, that it from my side. अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ रहेगा तो please do like and subscribe to our channel. अगर आप लोगों को किसी भी बाइक से रिगार्डिंग कोई भी तरीके का डाउट रहेगा तो आप लोग नीचे comment कर सकते हो। Thank you so much guys for watching. Bye bye and congratulation for your new bike.